Hello everyone, welcome again to fine art study. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जोगीमारा गुफा के बारे में। एज विजुअल इसमें जोगीमारा गुफा में सबसे पहले हम थोड़ा सा इनके पॉइंट देखेंगे और उसके बाद इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले इसकी लोकेशन की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ के अंतर्गत आता है। उसके बाद जो वहाँ पर एक सरगुजा जनपद है, ठीक है। पहाड़ी आपसे पूछा जाए तो ये रामगढ़ की पहाड़ी पर स्थित है। अमरनाथ एक स्थान है, वहाँ पर ये स्थित है। इसमें मोस्टली आपसे या तो जगह का नाम पूछा जाएगा या फिर पहाड़ी आपसे पूछा जाएगा। कई बार जनपद भी पूछ लिया जाता है, तो आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, ये नर्मदा नदी के उद्गम स्थान पर है। उसके बाद इसके हम टाइमिंग की बात करें तो इसका जो टाइमिंग है वो अलग-अलग इतिहासकारों ने अलग-अलग बताया है। जैसे कि सबसे पहले विंसेंट स्मिथ ने इसे प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व का बताया है, ठीक है। उसके बाद डॉक्टर ब्लाक ने इसे तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व का बताया है। जॉन मार्शल के अनुसार एक हज़ार ईसा पूर्व। तो तीनों ही टाइमिंग इन्होंने अपने अपने हिसाब से दिए हैं। अगर आपसे नाम लिख के पूछा जा रहा है कि विंसेंट स्मिथ के अनुसार क्या टाइमिंग है, जॉन मार्शल के अनुसार क्या टाइमिंग है, तो आप इसके अकॉर्डिंग बता सकते हैं। अदरवाइज अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाए कि जोगीमारा गुफा का क्या टाइमिंग है तो आप बताएंगे तीन सौ ईसा पूर्व, ठीक है। ये आपको जोगीमारा गुफा का टाइमिंग जो है वो बताना है। उसके बाद देखिए इसकी जो नाप है वो ten into six into six है। उसके बाद इसका जो लोकल नाम है वो है बंगला या बोंगला। इसे वहाँ पर जो स्थानीय लोग हैं वो इसे बोंगला नाम से बोलते हैं। दसवीं शताब्दी में इसे डंडोर और रामायण काल में इसे झारखंड भी कहा गया है। ये एक मौर्यकालीन गुफाएं हैं। काल बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये मौर्यकालीन गुफाएं हैं और साथ ही ये जैन धर्म से संबंधित है। इसके अनुकृतियां जो हैं वो उन्नीस सौ चौदह में असित कुमार हलदार, ये असित कर लीजिएगा यहाँ पर, असित कुमार हलदार और क्षेमेंद्र नाथ गुप्ता ने बनाई थी। अब देखिए जो जोगीमारा गुफा है, एक तो जोगीमारा की गुफा है, उसके साथ ही एक और गुफा है, उसे जो है वो सीता बोंगरा या फिर सीता लंगड़ा के नाम से जाना जाता है। और ये जो है वो एक नाट्यशाला थी, ठीक है, सीता बोंगरा। उसके बाद जो सेकंड गुफा है वो है जो एक सुतनुका नाम की यहाँ पर देव, देवदासी रहती थी, जो कि उस शाला के एक रूपदक्ष, रूपदक्ष देवदीन पर प्रेमासक्त थी, ठीक है। लेकिन फिर क्या हुआ कि वहाँ के जो नाट्यशाला के अधिकारी थे उनके उन्हें उनको विरोध, मतलब उन्होंने विरोध किया इस बात का।
तो उसके बाद इन दोनों को वियोग में ही अपना जीवन व्यतीत करना पड़ा था। और इन दोनों के जो प्रेम प्रसंग है उसका जो अंकन है वो देवदीन के द्वारा वहाँ की जो भित्ति चित्र है उस पर अभिलेख के रूप में भी अंकित किया गया है। ठीक है, तो पहले ये देवदासी सुतनुका का निवास स्थान माना जाता था, लेकिन बाद में अध्ययनों के अनुसार यहाँ पर एक वरुण देवता का मंदिर बताया गया है। तो देखिए जोगीमारा जो गुफा है उसमें सात चित्र प्राप्त हैं। कौन कौन से तो देख लेते हैं। पहला जो खंड है या तो उसमें एक मानव आकृति बनी हुई है, एक पुरुष पेड़ के नीचे बैठा हुआ है और साथ में ही हाथी और मछली भी बनी हुई है। उसके बाद जो सेकंड खंड बना हुआ है उसमें कुछ व्यक्ति जो हैं वो पेड़ के नीचे बैठे बातें कर रहे हैं। नेक्स्ट है, एक बगीचे में लाल कुमुदनी के पुष्प बनाए गए हैं, पुष्प के ऊपर एक नृत्य करता हुआ युगल जो है वो चित्रित किया गया है। नेक्स्ट है फोर्थ खंड जो है उसमें मानवाकृति और पक्षी बने हुए हैं, गुड़िया जैसे बोने आकार के मनुष्य रहित, सॉरी बोने आकार के अनुपात रहित मनुष्य उसमें चित्रित है। मोस्ट इम्पोर्टेंट जो लाइन है वो है जो अक्सर पूछी जाती है कि बोने आकार के और अनुपात रहित मनुष्य चित्रित हैं जोगीमारा गुफा में। और साथ ही एक मनुष्य के सिर पर चोंच बनाई गई है। पांचवा खंड जो है उसमें एक नृत्यांगना गायक और नृत्यकों के झुंड में बैठी दिखाई गई है। उसके बाद जो सिक्स नंबर है उसमें प्राचीन ढंग के रथ जैसे चैत्यों का अंकन किया गया है। और जो सातवां खंड है वो भी लगभग छठे की तरह ही है, इसे भी दो भागों में बांटा गया है। इसमें चैत्यों का अंकन है, ग्रीक रथों के समान भवन बनाए गए हैं जिनमें जंतुओं की आकृतियां बनाई गई हैं। उसके बाद देख लेते हैं इनके क्वेश्चन आंसर। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि जोगीमारा की गुफा किस प्रकार की है? तो जोगीमारा की गुफा जो है वो प्राकृतिक है। जोगीमारा गुफा के चित्र कहाँ पर बने हुए हैं? तो ये बने हुए हैं छतों पर, और इसकी छत इतनी नीची है कि आप खड़े होकर भी इसे आसानी से छत को छू सकते हैं। नेक्स्ट है, चित्रों की पृष्ठभूमि किस रंग की है? मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि इसके जो चित्र हैं वो कहाँ बने हुए हैं, छतों पर। चित्रों की पृष्ठभूमि किसकी है? तो ये सफ़ेद रंग की है। ठीक है, जोगीमारा गुफा के चित्रों में किन रंगों का प्रयोग हुआ है? इसकी जो पृष्ठभूमि है वो तो सफ़ेद है, लेकिन इस पर जो चित्र बनाए गए हैं वो लाल रंग से बनाए गए हैं। नेक्स्ट है, जोगीमारा गुफा की बगल की गुफा का क्या नाम है? तो ये सीता घोंगा या सीता लंगड़ा भी, सीता घोंगा, सीता लंगड़ा या सीता बोंगड़ा इसे बोलते हैं। किस गुफा के चित्रों में बोनी आकृतियां बनी हुई है? तो ये जोगीमारा गुफा के चित्रों में बनी हुई है। सर्वाधिक प्राचीन भित्ति चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो ये जोगीमारा गुफा से प्राप्त हुए हैं। जोगीमारा गुफा के लेख किस शताब्दी के हैं?
तो ये तीसरी शताब्दी के, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, जोगीमारा के चित्रों की रचना शैली किस शैली से मिलती जुलती है? तो ये भरहुत और सांची की जो कला है उसी से जोगीमारा गुफा के चित्रों की शैली मिलती जुलती है। नेक्स्ट है, जोगीमारा गुफा किस काल के अंतर्गत आती है? मौर्य काल के। जोगीमारा गुफा, जोगीमारा का चित्रण विषय क्या है? तो ये जो चित्रण विषय है वो है ग्राम्य जीवन, ठीक है। उसके बाद है सुतनु का किस पर प्रेमासक्ति? तो ये रूपदक्ष देवदीन पर प्रेमासक्ति। नेक्स्ट है, किस गुफा की आकृतियां अनुपातहीन बनाई गई हैं? तो ये बनाई गई हैं जोगीमारा गुफा की। जोगीमारा गुफा के चित्र कहाँ संग्रहित हैं? तो ये भारतीय पुरातत्व संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित हैं। ओके, डॉक्टर ब्लाक ने जोगीमारा गुफा के चित्रों को कैसा बताया है? तो जोगीमारा गुफा के जो चित्र हैं उन्हें जो डॉक्टर ब्लाक थे उन्होंने यूनानी बताया है, ठीक है। और राय कृष्ण दास की अगर हम बात करें तो उन्होंने जैन धर्म से संबंधित माना है और असित कुमार हलदार ने रायगढ़ के मंदिर में रहने वाले देवदासियों के विषय से संबंधित इन चित्रों को माना है। उसके बाद है सीता बोंगड़ा क्या है? तो सीता बोंगड़ा एक नाट्यशाला है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.